नमस्कार दोस्तों, मैं हूं SKK और आज के इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं combine tools के बारे में। बहुत लोगों को इसके बारे में पहले से पता होगा, बहुत लोगों को नहीं पता होगा, तो इसलिए मैं इस वीडियो को ये बना रहा हूं ताकि जितने भी मेरे न्यू डिजाइन्स वाले वीडियोस होंगे उसमें इस टूल्स का बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाला है या फिर इसका योगदान रहने वाला है। तो उस टाइम मैं आपको टूल्स के बारे में नहीं सिखाऊंगा, उस टाइम सीधा आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं चाहता हूँ कि इसके बारे में आप लोग को पता हो। तो जैसा कि आप देख सकते हो कंबाइन का जो टूल्स है कुछ इस टाइप से दिखता है। अगर आपके पास ये सिस्टम में पहले से तो अच्छी बात है, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे कैसे ला सकते हो वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। और बहुत लोगों का सवाल ये होगा कि सर आप जो वीडियो बना रहे हो तो flexi 10 पे बना रहे हो, बट मैं 8.1 यूज़ करता हूँ या फिर 7.5 यूज़ करता हूँ, तो क्या उसमें भी ये सेम प्रोसेस होगा? जी हाँ, बिल्कुल सेम प्रोसेस होगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। और कहीं पे कोई दिक्कत होगी तो मैं आपको वीडियोस में ही बता दिया करूँगा, इसलिए आप लोग को ज़्यादा टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और हाँ, इस वीडियो को पूरा अंत तक आप ज़रूर देखिए ताकि आने वाले जितने भी मेरे न्यू डिजाइंस के वीडियोज़ होंगे उसमें आपको किसी टाइप की कोई दिक्कत या परेशानी ना हो, ठीक है। तो बात यह है कि मान लीजिए ये ऑप्शन आपके सिस्टम में नहीं है तो आप इसे कैसे लाओगे? लाने के लिए आपको क्या करना है, ऊपर आना है, यहाँ पे व्यू का ऑप्शन होगा, नीचे आइए टूल बार पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप टूल बार पे क्लिक करोगे आपके सामने एक छोटा सा पॉपअप इस टाइप का टूल बार से आएगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है, इसमें से आपको चूज़ करना है कंबाइन, ठीक है। क्या ढूंढना है आपको? कंबाइन। तो मैं इसे थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं कंबाइन आ चुका है। इस पर मैंने टिक, जैसे ही मैं टिक करूँगा आप पीछे देख सकते हैं कंबाइन का ऑप्शन आ गया। उसके बाद डन कर दीजिए और उसके बाद इसे आप साइड पे या फिर ऊपर सेपरेट कर सकते हो, वो आप पर डिपेंड करता है। दरअसल मैं सारे डिजाइन को साइड पे रखता हूँ, आप चाहे तो ऊपर भी रख सकते हैं, वो आप पे आपको जहाँ रखना है आप रख सकते हो, लेकिन मैं साइड पे रखूँगा, वो मेरे लिए बेहतर होता है, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से उसे अरेंज कर लीजिए। अब तो combine tool ला लिया, अब इसका यूज़ कैसे करना है, आपको एक इस टाइप का शेप ड्रॉ करना है, जैसा कि मैं सेम टू सेम कर रहा हूँ। आपको इसकी एक कॉपी निकाल ले ली है, ठीक है। ये लीजिए, मैं यहाँ पे कंट्रोल दबा के इसकी एक कॉपी निकाल लिया। कलर मैं इसमें अलग डाल देता हूँ ताकि आप देख पा रहे हो, ठीक है। आप चाहे तो जो मन है वो कलर आप डाल सकते हो, ठीक है। इसे मैंने यहाँ पे रख दिया। अब इसकी मैं 2 3 4 कॉपी रख लूँगा क्योंकि अभी इसकी ज़रूरत मुझे पड़ने वाली है यहाँ पे। लेकिन उससे पहले कि जो चीज़ें मैं आज आपको बताऊंगा ये एक थोड़ी सी मैजिक टूल की तरह से ये वर्क करेगा। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं और ये जो मैजिक टूल की तरह आप इसका इस्तेमाल करने वाले हो आज। बहुत सारे यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है। इन सारे ऑप्शंस का मैं यूज़ सिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले इसकी कॉपीज़ मुझे चाहिए, तो इसे मैं साइड में कॉपी कर लेता हूँ, अब इसकी ज़रूरत पड़ेगी, आप जैसा कि सामने देख पा रहे होगे। फाइनली कॉपी का काम तो कंप्लीट हो गया। अब हम सीधा इसका इस्तेमाल करना सीखेंगे। तो सबसे पहला जो इस्तेमाल करने वाले वो वेल्ड का वो एक ऑप्शन है, कैसे इसका यूज़ होता है चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको डिजाइन सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होता है वेल्ड का। अब इस पर जैसे क्लिक करोगे ना, एक वेल्डिंग की तरह ये काम करेगा। जैसे मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि जो दोनों डिजाइन थे वो वेल्ड हो गए, मतलब एक वेल्डिंग के तरह, ठीक है। अब इसमें अलग कलर मैं आपको डाल के दिखा रहा हूँ, ठीक है।
अब इस वेल्ड का ऑप्शन का आप बहुत जगह पे यूज़ कर सकते हो, कैसे यूज़ होगा वो मैं आने वाले वीडियोस में भी आपको सिखाऊंगा, और जो भी मैं आपको सिखा रहा हूँ उसकी एक बार आपको प्रैक्टिस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। फिलहाल मैं आपको एक वर्ड टाइप का करके दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने एस टाइप किया। अब मैं इसके ऊपर एक सर्कल लूँगा, ठीक है, और मैं आपको वेल्ड का सही मतलब अभी आपको समझा पाऊंगा ताकि आप सही से देख पाओगे, तो ज़्यादा देखोगे ज़्यादा सीखोगे, आपके लिए फ़ायदा होगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो जो सर्कल है उसके ऊपर मैंने यहाँ पे एस लिख रखा है, और जैसे मैं वेल्ड करूँगा ये एस यहाँ पे गायब होने वाला है, ठीक है। ये लीजिए मैंने वेल्ड पे क्लिक किया और देख सकते हैं कि एस गायब हो गया। तो आप इस तरह से इस वेल्ड का यूज़ कर सकते हो। आने वाले टाइम में आपको इसके बारे में और अच्छे से जानकारी मिलेगी। तो फिलहाल में से इसे बस आप इतना ही जान लो अभी। और अब दूसरे टूल्स के बारे में हम बात करने वाले हैं। बहुत सारे टूल्स हैं, ठीक है, बहुत सारे टूल्स हैं। इसमें से आप अगर अलग अलग टाइल्स का आप खुद इस्तेमाल करोगे तो आप बेहतर सीख जाओगे। तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है कट आउट का ऑप्शन, देख सकते हो थर्ड नंबर पे जो ऑप्शन है इसको बोलते हैं कट आउट। आप इस पर जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पे क्या होने वाला है वो मैं आपको ज़रा बता दूँ कि यहाँ पे जैसा कि आप डिज़ाइन ये देख रहे हो, मैं इसे थोड़ा सा इधर लेफ्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये डिज़ाइन रहा। अब इस डिज़ाइन में क्या आप देख पा रहे हो, जो नीचे वाला ब्लैक वाला पार्ट है, जैसा कि आप देख रहे हो ब्लैक वाला, मैं चाहता हूँ सिर्फ मुझे इतना ही चाहिए, बाकी जितने भी पार्ट्स हैं इस डिज़ाइन के वो गायब हो जाए, उससे मुझे कोई मतलब नहीं, सिर्फ मुझे नीचे ब्लैक वाला जो पार्ट है वो चाहिए। तो आप इसे सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पे एक ऑप्शन है आपका कटआउट पे, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे बाकी का सारा पार्ट गायब, और देख सकते हो सिर्फ ये ब्लैक वाला पार्ट जो मुझे चाहिए था वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। अब बहुत लोगों का सवाल होगा कि सर इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे आप बहुत सारे डिजाइन बना सकते हो। जैसा कि आप महाकाल वाला डिज़ाइन देखते होंगे, ठीक है, उसमें थ्री लाइनिंग होती है और यहाँ पे बीच में एक टीका होता है, ठीक है। इसे आप रेड कलर दे दो, ज़्यादा बेहतर दिखता है। आप ये तो आपको मैंने एक सिंपल डिज़ाइन दिखाया है, इससे आप बहुत अच्छा बना सकते हो, ठीक है, बहुत बेहतर डिज़ाइन बना सकते हो। ये सब चीज़ें आप तब सीख पाओगे जब आप बहुत अच्छे टूल्स का इस्तेमाल करना सीख जाओगे। तो आपको एक बार प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि अभी स्क्रीन पर मैं जो कर रहा हूँ, यहाँ पे फिर से मैं जो ब्लैक वाला पार्ट है ना उसे बाहर निकालने वाला हूँ। कैसे निकालूंगा ये चीज़ें मैंने अभी आपको बताया, फिर से मैं आपको एक बार रिविज़न करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये आप रिविज़न अगर देखोगे तो आपके लिए बेहतर होगा। आपको वापस यहाँ पे आना है, क्लिक करना है कटआउट पे, जैसा कि आप देख सकते हो ये लोगो बाहर निकल गया, ब्लैक वाला पार्ट जो मुझे निकालना था, ठीक है। ये तो आसान तरीका है। अब बहुत सारे यहाँ पे ऑप्शंस आपको मिलने वाले हैं, तो उन सारे ऑप्शंस का मैं एक बार आपको यूज़ करना सिखा देता हूँ ताकि आप इसका प्रैक्टिस ज़्यादा अच्छे से करो, ठीक है। ये लीजिए मैंने डिज़ाइन लिया। अब इसका क्या होता है कि जो बीच वाला पार्ट है ना उसको मैं करने वाला हूँ रिमूव ओवरलैप। ओवरलैप का मतलब क्या होता है, जो भी डिज़ाइन इसको ओवरलैप कर रहा वो रिमूव हो जाएगा। इसमें मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं कि जो बीच वाला ओवरलैप है वो हट गया। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपको पता चलेगा। ये लीजिए मैं इस पार्ट को ऊपर कर देता हूँ तो देख सकते हैं कि जो बीच वाला पार्ट है वो ओवरलैप हो गया, ठीक है, जो एक दूसरे को ओवरलैप कर रहा था डिज़ाइन। तो इस टाइप से आप इस डिज़ाइन का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात रहा इस डिज़ाइन को मैं फिर से लेता हूँ। अब जो नीचे का ऑप्शन होता है ना कॉमन, जो दोनों में कॉमन रहेगी सिर्फ वही रहेगी, बाकी सारी पार्ट हट जाएगी, ठीक है।
चलिए मैं आपको करके एक बार दिखाता हूँ। इसे सेलेक्ट मैंने किया, कॉमन पे क्लिक किया, तो जो दोनों के बीच वाला पार्ट था वो कॉमन था, वो रहा, बाकी सारे पार्ट्स हट गए। अब जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसको हम लोग बोलते हैं एक्सक्लूड कॉमन। इसका मतलब क्या होता है कि जो बीच का कॉमन पार्ट है उसे ये हटा देगा, बाकी के सारे पार्ट को रहने देगा। देख सकते हैं कि डिज़ाइन काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो आप कुछ इस टाइप से ये डिज़ाइन का इस्तेमाल होता है। और लेकिन अब जो बाकी के दो ऑप्शन है उसका इस्तेमाल करने के लिए आपको कुछ वर्ड्स की ज़रूरत पड़ेगी ताकि आप बेहतर उसे समझ पाओगे। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा कि मैं इसे डिलीट कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे पहले कुछ वर्ड टाइप कर लेता हूँ, जैसा कि मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ सचिन, ठीक है। ये लीजिए मैंने इसे टाइप कर दिया और मैं इसे थोड़ा बड़ा करता हूँ ताकि आप इस डिज़ाइन को क्लियरली देख पाओ, ठीक है। ये रहा डिज़ाइन। और ऊपर वाला जो आप डिज़ाइन देख रहे हो इसकी मैं एक कॉपी निकाल लूँ, नहीं नहीं कॉपी नहीं निकालता हूँ, मैं क्या करता हूँ इस डिज़ाइन को डिलीट ही कर देता हूँ, ठीक है। इसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, जब ज़रूरत पड़ेगी तो हम लोग बना लेंगे इसे, ठीक है। ये लीजिए मैंने डिज़ाइन ले लिया और ये लीजिए मैंने एक यहाँ पे एक शेप ड्रॉ किया, ठीक है। ये लीजिए मैंने कुछ इस टाइप से शेप ड्रॉ किया, इसमें मैंने कलर डाल दिया, ऑरेंज कलर दे देता हूँ, ठीक है। आपको जो मन है वो कर सकते हैं। और उसके बाद मैं इसे इसके बीच पे रखने वाला हूँ, ठीक है। ये लीजिए मैं इसे थोड़ा सा ऊपर रखने वाला हूँ। और अभी मैं आपको मैजिक टूल का मैजिक दिखाने वाला हूँ। अब क्या करने वाला हूँ, मैं सेलेक्ट करूँगा इसे और यहाँ पे एक ऑप्शन है फ्यूज़, ठीक है। फ्यूज़ पे मैंने क्लिक किया, जैसे मैंने फ्यूज़ पे क्लिक किया देख रहे हो क्या बन गया डिज़ाइन। यहाँ पे देख सकते हो ये जो डिज़ाइन है कुछ इस टाइप से ये डिज़ाइन बन गया। यहाँ पे जो जो बीच वाला पार्ट है यहाँ पे देख सकते हो ऑरेंज कलर पे ये आ गया। तो इस टाइप से कभी-कभी कलर का इशू होता है, वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। और इसमें आप बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हो। तो फिर से मुझे एक वर्ड टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। मुझे एक बार फिर से टाइप करना पड़ेगा। ये लीजिए मैं टाइप कर लेता हूँ सचिन, मैंने यहाँ पे टाइप किया। अब मैं इसे वापस से इसे सेलेक्ट करूँगा, इसे मैं थोड़ा सा बड़ा करूँगा, ठीक है। और उसके बाद मैं इसे यहाँ पे रखूँगा। वापस से फिर से मैं एक डिज़ाइन लूँगा जैसा कि मैंने उस टाइम लिया था। ये लीजिए मैंने कुछ इस टाइप से डिज़ाइन लिया, ठीक है। अब मैं इस पर कोई कलर देता हूँ, मैं इसमें ग्रीन कलर दे देता हूँ, ठीक है। ये लीजिए मैं इसे थोड़ा सा तिरछा कर लूँ, या आपको जैसा मन है वैसा आप रख सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है। ये लीजिए मैंने किया और उसके बाद मैंने यहाँ पे कलर डाल दिया ग्रीन, ठीक है। अब मैं क्या करना है, बस सेलेक्ट करूँगा दोनों डिज़ाइन को और जो नीचे वाला ऑप्शन है, ठीक है, इस पर मैं आपको क्लिक करूँगा। और जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया कुछ इस टाइप से यहाँ पे इफेक्ट आ गया। इस पार्ट को मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे अलग-अलग जो भी पार्ट्स है उसको आप डिलीट कर सकते हो, जो एक्स्ट्रा पार्ट है, ठीक है। और आप इस जो ग्रीन वाला जितना भी आप पार्ट देख रहे हो इसको अलग से आप चाहो तो कटिंग भी कर सकते हो। कैसे कर सकते हो चलिए वो मैं बताता हूँ। इससे पहले जो साइड साइड वाली पार्ट है उसे हमें पहले डिलीट कर लेना चाहिए, ठीक है। ये लीजिए मैंने डिलीट कर दिया। अब मैं जो ये ग्रीन वाला पार्ट है इसे बाहर निकाल सकता हूँ। देखिए ये लीजिए मैंने इसे सेलेक्ट किया और इसे मैं बाहर भी निकाल सकता हूँ। तो इस टाइप से आप इस टूल का इस्तेमाल कर सकते हो। तो फाइनली मुझे इस टूल्स में आपको जो भी सिखाना था लगभग लगभग चीज़ें मैंने सिखा दी है। आपको इसके एक बार प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। और अगर इस चैनल को अभी तक आपने Subscribe नहीं किया प्लीज़ यार Subscribe करो, वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ यार लाइक करो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।